Jai Hind dosto, आप सभी का आज की इस video में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम जिस भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं वो भर्ती निकली हुई है दोस्तों आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस शिलोंग की तरफ से। तो ये भर्ती कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए है और ये भर्ती कहाँ पर है, इसका शेड्यूल क्या है, पूरी जानकारी हम आपको इस video में देने वाले हैं। तो video को लास्ट तक देखते रहिएगा और अगर video पसंद आए तो video ko like करना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दें कि ये जो भर्ती है इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं दोस्तों वो 9 जनवरी 2021 से 22 फरवरी 2021 तक आप कर सकते हैं। मतलब आठ है तो आज है दोस्तों 8 जनवरी, कल से आप इसके जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो भर्ती है दोस्तों वो 10 मार्च से 20 मार्च 2021 के बीच में दीमापुर नागालैंड में होनी है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों ये भर्ती दीमापुर नागालैंड की जो, जो एक डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर होनी है। लेकिन ये भर्ती में कौन-कौन से स्टेट सॉरी कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के बच्चे हैं जो वो शामिल हो सकेंगे, तो मैं आपको बता दूँ कि army recruiting rally will be held for eligible candidates of Meghalaya. मतलब पूरा मेघालय, पूरे मेघालय कोई भी डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे नहीं दी गई है। अगर आप मेघालय के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। और 10 मार्च से 20 मार्च 2021 के बीच में जो ये भर्ती होनी है इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 9 जनवरी 2021 से 22 फरवरी 2021 तक चलेंगे। इसमें अप्लाई कर सकते हैं और आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको बता देते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन सी ट्रेड्स के लिए जो है वो वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सोल्जर Technical और सोल्जर क्लर्क्स की जो है वो वैकेंसीज निकली हुई हैं, ठीक है। केवल दो ही ट्रेड्स पे यहाँ पर दोस्तों वैकेंसीज आई हुई हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सोल्जर क्लर्क ऑब्लिक एसकेटी, ठीक है। एसकेटी बोलते हैं दोस्तों स्टोर कीपर के लिए। तो सोल्जर क्लर्क के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह साल से तेईस साल होनी चाहिए और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों वो 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से 1 अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। हाइट आपकी 160 सेंटीमीटर फॉर क्लर्क्स के लिए और आपकी जो चेस्ट है दोस्तों वो आपका 77 सेंटीमीटर होने वाली है। अब यहाँ पर वेट का जो दोस्तों आपको पता है कि Indian Army में अभी ही वेट का रूल चेंज हुआ है कि आपका जैसे पहले मिनिमम 50 केजी वेट लेते थे, अभी वो चेंज हो गया। अभी आपकी हाइट और आपकी एज के हिसाब से आपका मैक्सिमम और मिनिमम वेज वेट जो है वो तय किया जाता है। तो अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है वेट से संबंधित, आपको नहीं पता चल रहा है कि मेरी इतनी हाइट है, इतना मेरे एज है, तो मेरा वेट कितना होना चाहिए, तो आप मुझे कमेंट करके बताएँ। मैं आपको एक सेपरेट video बनाऊंगा जिसमें मैं आपके लिए अच्छे से समझाऊंगा कि आपकी हाइट और एज के हिसाब से आपका जो वेट है वो कितना होना चाहिए, ठीक है।
तो सोल्जर क्लर्क्स के लिए आपको अप्लाई करने के लिए टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट क्लास पास होना चाहिए और इंटरमीडिएट में आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना अनिवार्य है और ओवरऑल आपके सिक्सटी परसेंट और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। उसके बाद में बात करते हैं दोस्तों सोल्जर Technical Nursing Assistant, ठीक है। इसके लिए आपकी एज लिमिट साढ़े सत्रह से तेईस साल, बॉर्न बिटवीन एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में, और आपकी जो हाइट है इसके लिए वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पर चेस्ट आपका सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर और आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो टेन प्लस टू पास होना चाहिए। आपके पास में सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश होना जरूरी है। ओवरऑल परसेंटेज आपके फिफ्टी और टोटल किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। ये तो होगी दोस्तों आपके ट्रेड्स की बात और उनकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, हाइट और चेस्ट। अभी आपको बता दें फिजिकल के बारे में। तो ये जो फिजिकल है दोस्तों, यहाँ पर आप सभी को पता है कि आर्मी में चार फिजिकल होते हैं। मतलब सबसे पहले आपकी रनिंग होती है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की, उसके बाद में आपका नाइन फीट डिच और पुलअप्स, उसके बाद में जिगजैग बैलेंस, ठीक है। तो पाँच मिनट तीस सेकंड तक अगर आप सोलह सौ मीटर रनिंग को क्रॉस कर देते हैं तो आपको ग्रुप वन अलॉट किया जाता है, जिसके लिए आपको सिक्सटी मार्क्स दिए जाएंगे। और ग्रुप सेकंड में अगर आप आते हैं, जिसकी टाइमिंग दोस्तों पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड तक है, तो आप ग्रुप सेकंड में आएंगे, जिसके लिए आपको फोर्टी एट मार्क्स दिए जाएंगे। नाइन फीट डिच और जिगजैग बैलेंस आपको ओनली क्वालिफाई करना है। और यहाँ पर दोस्तों बीम की बात करें अगर पुलअप्स की, तो आप अगर दस पुलअप्स लगाते हैं तो आपको फोर्टी मार्क्स, नौ पुलअप्स में आपके लिए थर्टी थ्री मार्क्स, आठ पुलअप्स में आपके लिए दोस्तों ट्वेंटी सेवन मार्क्स, सात पुलअप्स में आपके लिए ट्वेंटी वन मार्क्स और छः पुलअप्स में आपके लिए सिक्सटीन मार्क्स दिए जाएंगे। ये बात होगी आपकी फिजिकल की। उसके बाद दोस्तों आप सभी को बता दें कि इस भर्ती के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो है वो डेट ऑफ बर्थ के बारे में आपको बता चुका हूँ। एक बार मैं आपको ये और बता दूं कि आपके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो कल यानी कि नौ जनवरी दो हज़ार इक्कीस से बाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस के बीच में कर सकते हैं। भर्ती दोस्तों पूरे मेघालय स्टेट के लिए है, मतलब मेघालय के आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। और उसके बाद में आपकी जो भर्ती होगी वो दस मार्च दो हज़ार इक्कीस से बीस मार्च दो हज़ार इक्कीस के बीच में कहाँ पर होगी, दीमापुर नागालैंड में। तो आज की video में दोस्तों बस इतना ही है। अगर आपको कोई भी चीज़ पूछनी हो इस भर्ती से संबंधित, आपको समझ में नहीं आई हो तो मुझसे आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और आप मुझे टेलीग्राम पर भी मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की video में बस इतना ही था। कल फिर मिलेंगे एक नई video के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, Jai Hind, जय भारत।